हेलो बच्चों, सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। I hope आप सब लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और घरों से ही ये क्लास को अटेंड कर रहे होंगे। अब जैसा कि आपको याद होगा बच्चों, हमने डिस्कस किया था कि जो पहला टॉपिक हम लोग चालू करेंगे टारगेट बैच में, वो होगा जैव अणु यानी बायोमोलिक्यूल्स। तो आज जो चैप्टर हम चालू करने वाले हैं बच्चों, वो कौन सा है? जैव अणु है। जैव अणु या जिसे हम क्या कहेंगे, बायोमोलिक्यूल्स। ठीक है बच्चों, अब ऑनलाइन जो सिस्टम है उसका आपको याद रखना है। आपको अच्छी तरह अपने टैबलेट्स को या अपने मोबाइल फोन्स को ऐसे हॉरिजॉन्टल मोड पे रख लेंगे, ईयरफोन्स को अपने कान में डाल लेंगे और आराम से तसल्ली से पढ़ाई करेंगे। ठीक है, बीच में जब मैं टॉपिक समझा रहा हूंगा बच्चों, जब आपको कमेंट्स नहीं करने हैं। हां, जब मैं आपसे कोई प्रश्न पूछूं और लास्ट के पांच दस मिनट में जब आपको कोई प्रश्न पूछने हो तो आप कमेंट्स करेंगे। लेकिन अब जब हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं तो तसल्ली से और अच्छी तरह से टॉपिक पढ़ेंगे। और याद रखेंगे बच्चों कि जो हम पढ़ने जा रहे हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और सीखने में बहुत मजा आने वाला है। ठीक है, अब हेल्थ बढ़िया है बच्चों, परसों मैंने वैक्सीनेशन किया था तो कल तबीयत खराब थी, लेकिन अब बिल्कुल चुस्त तंदुरुस्त हैं। तो आइए चालू करते हैं जैव अणु। चलिए बच्चों, अब जैव अणु में सबसे पहली चीज आपको क्या याद रखनी है, जितने भी कार्बनिक यौगिक होते हैं, है ना भाई, जैव अणु की हम बात करें तो जैव अणु या बायोमोलिक्यूल्स क्या हैं? तो कोई भी सजीव तंत्र होता है ना बच्चों, कोई भी लिविंग सिस्टम है, सजीव तंत्र है, कोई कोशिका है, उसके भीतर जितने भी कार्बनिक यौगिक होते हैं, जितने भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? जैव अणु कहते हैं। अब आपको एक चीज और याद रखनी है बच्चों कि आपने किन किन के नाम सुने होंगे। बिल्कुल, आपने कार्बोहाइड्रेट्स का नाम सुना होगा भाई, कार्बोहाइड्रेट्स का नाम सुना होगा, क्या है वो? जैव अणु है। आपने प्रोटीन्स का नाम सुना होगा, वो क्या है? जैव अणु है। तो प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा यानी लिपिड्स और न्यूक्लिक अम्ल डीएनए और आरएनए, ये सब जो हैं वो क्या है? जैव अणु के उदाहरण हैं। ठीक है बच्चों, नोट्स आप देखिए साथ-साथ लिख भी सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा बच्चों कि आप समझने पर ध्यान दीजिए, क्योंकि जो भी मैं बोर्ड पे लिखूंगा वो आपको पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। तो सारा मेरा हैंड रिटन नोट जो है ना बच्चों, उसकी पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगी। तो आप लाइव क्लास में समझने पर ध्यान दीजिए, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए बच्चों, तो अब हम पहली चीज आपको क्या ध्यान में रखनी है। सबसे पहली चीज अगर मैं आपसे पूछूं कि कोई भी सजीव तंत्र ले लीजिए, कोई भी लिविंग सिस्टम ले लीजिए या कोई भी कोशिका ले लीजिए, उसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या मिलेगा भाई? सर्वाधिक मात्रा में अगर मैं आपसे पहली चीज पूछता हूँ कि अगर आपके पास कोई जीवित तंत्र है, कोई जीवित तंत्र है या कोशिका है, कोई भी जीवित तंत्र या कोशिका है बच्चों, उसमें सर्वाधिक मात्रा में आपको क्या मिलेगा? क्या बात है, जवाब भी आने लग गए मेरे पास तो। तो जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में हमको क्या मिलता है? जल। बिल्कुल सही। तो कोई भी कोशिका है, कोई भी जीवित तंत्र है, उसमें सर्वाधिक मात्रा में क्या मिलेगा बच्चों आप लोगों को? प्रोटीन मिलेगा। प्रोटीन नहीं, क्या मिलेगा भाई? जल मिलेगा। लेकिन जल तो आप सबको मालूम है अकार्बनिक है भाई। जल तो हमारे पास अकार्बनिक यानी इनऑर्गेनिक होता है ना, क्योंकि इसमें तो कार्बन नहीं है। तो जीवित तंत्र या कोशिका में वैसे तो सर्वाधिक मात्रा में क्या मिलेगा? जल। लेकिन जल में कार्बन नहीं है, जल क्या है बच्चों? अकार्बनिक। तो यदि आपसे पूछ लिया जाए कि जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में कार्बनिक पदार्थ कौन सा मिलेगा, अकार्बनिक तो जल है, लेकिन कार्बनिक पदार्थ जो जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में मिलेगा, तो वो आंसर है प्रोटीन्स। क्या बात है बच्चों, सब के सब जवाब सही दे रहे हैं, बहुत यार क्या बात है, आप लोग सब पढ़ के आए हैं, बहुत अच्छी बात है। तो नेक्स्ट चीज जो आपको ध्यान में रखनी है बच्चों की वो है कि जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में कार्बनिक पदार्थ कौन सा होगा, तो आंसर हम क्या करेंगे? प्रोटीन। तो दो चीजें आपको याद रखना है बच्चों, एमसीक्यूज की तैयारी करनी है तो जैव अणु में यह सवाल जरूर आते हैं। आपसे पूछ लेंगे जीवित तंत्र में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा पदार्थ है, तो तो आंसर आप जल करेंगे। लेकिन जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में कार्बनिक पदार्थ आपसे पूछ लिए जाएँ तो आंसर क्या करेंगे? प्रोटीन्स करेंगे। अच्छा, एक और चीज याद रखिएगा, यह भी आपसे पूछ सकते हैं कि एक सजीव तंत्र में, एक जीवित तंत्र में सबसे अधिक मात्रा में तत्व कौन सा होगा। अगर तत्व या एलिमेंट पूछ लें तो आंसर ऑक्सीजन करिएगा।
ठीक है, अगर आपके पास तत्व पूछ लें कि भाई एक कोशिका में, एक जीवित तंत्र में सर्वाधिक मात्रा में तत्व कौन सा होगा, एलिमेंट कौन सा होगा, तो ऑक्सीजन। तो आंसर क्या करेंगे? ऑक्सीजन। तो नेक्स्ट याद रखना है, जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में तत्व या एलिमेंट कौन सा है, तो आप आंसर क्या करेंगे? ऑक्सीजन। याद रखना बच्चों, ऑक्सीजन। बहुत अच्छा जवाब। तो जीवित तंत्र में सर्वाधिक मात्रा में तो याद हो गया आसानी से जल है। सर्वाधिक मात्रा में कार्बनिक पदार्थ कौन सा है? प्रोटीन है। और जीवित तंत्र या कोशिका में सर्वाधिक मात्रा में तत्व या एलिमेंट कौन सा होगा, तो वो हमारे पास ऑक्सीजन होगा। तो ये तो आसान चीज है। फिर बच्चों अगर आपने एनसीईआरटी रीडिंग मारी होगी तो एनसीईआरटी, वैसे तो चैप्टर खत्म होने के बाद हमको एनसीईआरटी पढ़नी है, बट एनसीईआरटी में एक टेबल दे रखा है और वो टेबल आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, वो टेबल कौन सी है, तो वो ही टेबल मैं यहां पर बता रहा हूं। यहां पर पदार्थ और प्रतिशत कोशिकीय भार। तो अपन ने देखा था बच्चों, जल, जल की मात्रा कोशिका में कितनी होती है? 70 से 90 प्रतिशत। 70 से 90 प्रतिशत सर्वाधिक मात्रा में कोशिका के अंदर क्या मिलता है बच्चों? जल मिलता है। जल के भाग कितना है? 70 से 90 प्रतिशत। फिर कार्बनिक पदार्थ सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन है, कितना होता है बच्चों? 10 से 15 प्रतिशत। जल कितना है? 70 से 90 प्रतिशत। प्रोटीन कितना है? 10 से 15 प्रतिशत। फिर अपने पास आते हैं बच्चों न्यूक्लिक अम्ल। न्यूक्लिक अम्ल जिसके उदाहरण क्या होते हैं? डीएनए और आरएनए। डीएनए और आरएनए किसका उदाहरण है भाई? न्यूक्लिक अम्ल का। और न्यूक्लिक अम्ल कितना होता है? 5 से 7 परसेंट। फिर आपके पास कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स कितने होंगे बच्चों? लगभग लगभग 3 प्रतिशत। फिर वसा यानी लिपिड्स कितने? 2 प्रतिशत। और फाइनली आपके पास आयंस।
या खनिज, वो कितने हो गए? वन प्रतिशत। तो ये आपको याद रखना है अच्छी तरह, ये टेबल इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में दे रखी है, तो क्वेश्चन आप पे पास आ सकता है बढ़ते हुए से घटते हुए क्रम या घटते हुए से बढ़ता हुआ क्रम। आपसे पूछ लिया जाए, ये देखो मैंने टेबल किस फॉर्म में बनाई है, बढ़ते से घटते हुए क्रम। सर्वाधिक मात्रा में कोशिका के अंदर जल मिलेगा 70 से 90 प्रतिशत, प्रोटीन 10 से 15 प्रतिशत, न्यूक्लिक अम्ल 5 से 7 प्रतिशत, कार्बोहाइड्रेट्स वसा। तो ये एनसीईआरटी में दे रखा है, अच्छी तरह से आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल हम देखेंगे प्रदीप जी, जैव मंडल में आगे बताऊँगा, जैव मंडल में सर्वाधिक मात्रा में, पूरे जैव मंडल में सर्वाधिक मात्रा में हमको क्या मिलता है? सेल्यूलोज। वो अपन कार्बोहाइड्रेट्स में पढ़ेंगे। बिल्कुल सही प्रदीप जी। ऑक्सीजन तो बेटा तत्व होता है, है ना, यहां पर तो अपन पदार्थ यौगिकों की बात कर रहे हैं ना, कंपाउंड्स की। तत्व, ऑक्सीजन तो सिर्फ एक तत्व है, एलिमेंट है, है ना। तो बिल्कुल बच्चों ये चार्ट आपको याद रखना है, जल, प्रोटीन्स, न्यूक्लिक अम्ल, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा और आयंस। अब इस चैप्टर में क्या करना है, इस चैप्टर में हम सारे जैव अणु ही तो पढ़ने वाले हैं और बहुत आसानी से पढ़ेंगे और बहुत मजे से पढ़ेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब सबसे पहले तो हम किसकी बात करेंगे? सबसे पहले तो हम आज किसकी बात करेंगे भाई? आज हम प्रोटीन्स चालू करेंगे, ठीक है। आज हम सबसे पहली कौन सा जैव अणु पढ़ने वाले हैं? प्रोटीन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। बिल्कुल सेल्यूलोज कार्बोहाइड्रेट होता है, क्या बात है भाई, यार जबरदस्त होशियार स्टूडेंट्स है भाई, सब लोग पहले से पढ़ के आ रहे हैं, मजा आने वाला है, बहुत अच्छी। तो आज अपन सबसे पहले क्या पढ़ेंगे भाई बच्चों? प्रोटीन्स। सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे? प्रोटीन की बात करेंगे। सही। अब मुझे एक चीज याद रखना भाई, हाँ अरे वाह क्या बात है। अब सुनो, प्रोटीन्स के बारे में हमको क्या-क्या मालूम है? प्रोटीन्स के अलावा, इनके अलावा और कुछ नहीं है। ये रहे बेटा, सब तो देख लिए, जैव अणु तो यही तो है सारे। अब प्रोटीन्स के बारे में हमको क्या-क्या मालूम चल गया? हमको सबसे पहले यह मालूम चल गया कि प्रोटीन्स जो हैं वो एक कोशिका के अंदर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले क्या हैं? कार्बनिक यौगिक हैं। तो हमको पहला बिंदु इनके बारे में क्या मालूम चल गया भाई कि ये जीवित तंत्र में सर्वाधिक मात्रा के कार्बनिक पदार्थ हैं। तो जीवित तंत्र में सर्वाधिक मात्रा के कार्बनिक पदार्थ कौन से हैं? प्रोटीन्स हैं, पहली चीज। दूसरा, प्रोटीन्स के उदाहरण सुने आपने? अगर अपन प्रोटीन्स के उदाहरण बनाए, मानव शरीर में ही प्रोटीन्स के उदाहरण देखें तो ये आपके नाखून में, बालों में कौन सा प्रोटीन होता है बच्चों? हमारे नाखून में, बालों में कौन सा प्रोटीन होता है? केराटिन प्रोटीन है। अपने आरबीसी के भीतर कौन सा प्रोटीन होता है? हीमोग्लोबिन। पेशियों में संकुचन में कौन से प्रोटीन काम करते हैं? Actin myosin. प्रतिरक्षा में कौन काम करती है? एंटीबॉडीज। वो एंटीबॉडीज क्या होती हैं? प्रोटीन्स। ठीक है, एंजाइम्स शरीर में पाचन की प्रक्रिया, श्वसन की प्रक्रिया, इन सब का उत्प्रेरण कौन करती है? एंजाइम्स। एंजाइम्स रासायनिक रूप से क्या होती हैं? प्रोटीन्स। तो एंजाइम्स प्रोटीन्स हैं, एंटीबॉडीज प्रतिरक्षा में काम करने वाली प्रोटीन्स हैं, हीमोग्लोबिन गैसों के स्थानांतरण में काम करने वाला प्रोटीन है, इंसुलिन, ग्लूकागॉन, कुछ हार्मोन्स होते हैं, कुछ हार्मोन्स होते हैं वो भी रासायनिक रूप से प्रोटीन्स हैं। तो इतने अलग-अलग तरह के प्रोटीन्स हैं अपने शरीर में। एंजाइम्स हैं, प्रतिरक्षा के प्रोटीन्स हैं, गैसों के स्थानांतरण में प्रोटीन्स हैं, आपके पास, अ, पेशीय संकुचन में काम करने वाले प्रोटीन्स हैं, हार्मोन्स हैं जो काफी प्रोटीन्स हैं। तो इतने अलग-अलग प्रकार के प्रोटीन्स हैं, इसका मतलब ये सबसे विविध प्रकार के कार्बनिक यौगिक होते हैं। तो प्रोटीन्स के बारे में दूसरा बिंदु क्या हो गया भाई, कि शरीर में या जीवित तंत्र में सबसे विविध प्रकार के कार्बनिक यौगिक भी कौन से होंगे? प्रोटीन्स। तो आपके पास दूसरा बिंदु क्या आ गया बच्चों? यह सबसे विविध प्रकार। देखो बच्चों याद रखना, मैं हमेशा अंग्रेजी टर्म साथ में लिखूंगा और अंग्रेजी टर्म्स आपको हर चीज के आने चाहिए, सुन लेना। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स अपन लोग हैं, लेकिन आपको अंग्रेजी टर्म्स याद होने चाहिए बच्चों। अंग्रेजी टर्म्स इसलिए याद होने चाहिए कि नीट में जब क्वेश्चन पेपर आता है ना, तो बाय चांस हिंदी के प्रश्न में यदि कोई गलती हो तो अंग्रेजी वाला ऑप्शन सही माना जाता है। तो हमेशा बच्चों आप लोग अभी से आदत डाल देना, आगे आप एमबीबीएस पढ़ोगे तो एमबीबीएस में भी अंग्रेजी में ही पढ़ाई होती है, एमबीबीएस में हिंदी में नहीं होती एमबीबीएस। तो अभी से इसी स्तर से अंग्रेजी टर्म्स याद करना और अंग्रेजी टर्म्स समझना जरूरी है। अभी से आप चालू कर दीजिएगा, आपको बहुत फायदा आएगा आगे। तो मैं हर बार हिंदी के आगे एक अंग्रेजी टर्म जरूर लिखूंगा ताकि अंग्रेजी में आपको आगे प्रॉब्लम ना हो।
ठीक है बच्चों, तो सबसे विविध प्रकार के यानी डाइवर्स, सबसे विविध प्रकार के कार्बनिक अणु हैं। ठीक है बच्चों, तो बिल्कुल सही, अरे क्या बात है। तो प्रोटीन्स के बारे में दो बिंदु क्या क्या देख लिए, एक तो जीवित तंत्र में सर्वाधिक मात्रा के कार्बनिक पदार्थ हैं पहला, दूसरा सबसे विविध प्रकार के यानी डाइवर्स प्रकार के कार्बनिक पदार्थ होते हैं दूसरा बिंदु, तीसरा तो आप लोगों ने कमेंट्स करके बता ही दिया है, ये छोटे अणु होते हैं या बड़े अणु, आप लोगों ने बता ही दिया सर ये तो बड़े अणु हैं। ये कैसे अणु होते हैं? बड़े अणु। बड़े अणु यानी इनको हम कहते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स। मैक्रो का मतलब होता है बच्चों बड़ा, मैक्रो का मतलब क्या होता है? बड़ा। मैक्रो मतलब बड़ा, इसलिए बड़े अणु हैं यानी मैक्रोमोलिक्यूल्स, और बड़े अणु हैं मतलब बहुलक होंगे। अगर ये बड़े अणु हैं तो ये एकलक होंगे या बहुलक होंगे भाई? बहुलक होंगे। और किसके बहुलक होंगे? अमीनो अम्ल के। तो नेक्स्ट बिंदु आपको ध्यान रखना है, प्रोटीन्स जो हैं वो किसके बहुलक होते हैं बच्चों? अमीनो अम्ल के बहुलक कहलाते हैं। बहुलक को हम क्या कहते हैं? पॉलीमर। अब मेरा एक सवाल है बच्चों, बिल्कुल सही, आगे अब सब लोग देखिए, आप लोग थोड़ा बेसिक अमीनो अम्ल के बारे में हम पढ़ेंगे तो हमको इतना पता है ना कि 20 प्रकार के प्राकृतिक अमीनो अम्ल होते हैं, 20 अलग-अलग प्रकार के प्राकृतिक अमीनो अम्ल होते हैं, और ये 20 अलग-अलग प्रकार के प्राकृतिक अमीनो अम्ल ही प्रोटीन्स बनाते हैं। तो कोई भी प्रोटीन जो होता है उसमें एक ही प्रकार के अमीनो अम्ल होते हैं या अलग-अलग प्रकार के? तो हर प्रोटीन जो है वो अलग-अलग प्रकार के अमीनो अम्ल से बना है। तो क्योंकि वो अलग-अलग प्रकार के अमीनो अम्ल से बना है तो वो समबहुलक होगा या विषम बहुलक? तो आप लोगों ने तो जवाब भी दे दिए मुझे, बिल्कुल विषम बहुलक, क्योंकि हर प्रोटीन जो है वो अलग-अलग प्रकार के अमीनो अम्ल से बना होता है। 20 अलग-अलग प्रकार के अमीनो अम्ल जो हैं वो प्रोटीन बनाने में काम करते हैं, तो वो अलग-अलग प्रकार के अमीनो अम्ल से बना हुआ है, इसीलिए हम उसे क्या कहते हैं बच्चों? विषम बहुलक। इसीलिए हम उसे क्या कहते हैं? विषम बहुलक, यानी अंग्रेजी में हेटेरोपॉलीमर्स।
ठीक है, तो आपके पास प्रोटीन्स के ये लक्षण मैंने आपको बता दिए। याद रखना बच्चों, मैं हर चीज को पॉइंट में लिखता हूं, ठीक है, हर चीज को, हर सिस्टम को अपन ऐसे पॉइंट्स में याद रखेंगे बच्चों। तो पॉइंट्स में नोट्स बनाने में बहुत आसानी होती है, इनको वापस पढ़ने में, रिवाइज करने में आसानी होती है, और क्वेश्चंस नीट के इन पॉइंट्स के बाहर से आएगा ही नहीं। तो हमेशा आपको पॉइंट्स, नोट्स जो हैं वो ऐसे एरो फॉर्म में बनाने हैं, फ्लो चार्ट के फॉर्म में बनाने हैं, ताकि आसानी हो जाए। ठीक है, अब जीन भी विषम बहुलक है नहीं बेटा? हां बेटा, जीन तो डीएनए का ही भाग है ना, तो जीन को भी आप विषम बहुलक कह सकते हो। बहुत अच्छा, तो क्लियर बच्चों, प्रोटीन्स के लक्षण, प्रोटीन्स के बारे में अपन ने देख लिया। जीवित तंत्र के सर्वाधिक मात्रा के कार्बनिक पदार्थ हैं, सबसे विविध प्रकार के, डाइवर्स प्रकार के कार्बनिक पदार्थ हैं। छोटे तो अणु है नहीं, बड़े अणु हैं, और बड़े अणु हैं इसका मतलब विषम बहुलक हैं। और किसके विषम बहुलक? अमीनो अम्ल के। वैसे तो प्राकृतिक अमीनो अम्ल जो है, प्राकृतिक अमीनो अम्ल 20 प्रकार के हैं, लेकिन नए खोजे गए हैं बच्चों। मैं आपको 21, मैं आपको 21वां अमीनो अम्ल भी बताऊंगा, 22वां अमीनो अम्ल भी बताऊंगा। ठीक है, प्राकृतिक रूप से 20 अमीनो अम्ल पढ़ते थे अपन, नई एनसीईआरटी में 21 लिखा हुआ है, 22 भी बता दूंगा, बता सब दूंगा आपको धीरे धीरे, मस्त रहो आप लोग, सब बता दूंगा और कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलो, तो अब देखो भाई, सबसे पहले अपन बात किसकी करेंगे अब? अमीनो अम्ल की, क्योंकि अमीनो अम्ल की, अरे चलो, अमीनो अम्ल की श्रृंखला है, ठीक है, अमीनो अम्ल की चेन या श्रृंखला भी कह सकते हो बच्चों आप प्रोटीन्स को, बिल्कुल कह सकते हो। ठीक है, तो अमीनो अम्ल की चेन, अमीनो अम्ल की श्रृंखला, अमीनो अम्ल के विषम बहुलक जो हैं वो प्रोटीन्स होते हैं। ठीक है, अरे सब पढ़ेंगे बेटा, है ना, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, इस चैप्टर में सब पढ़ेंगे, बेस फाउंडेशन बनाएंगे अपन बायोलॉजी के लिए, बिल्कुल। ठीक है बच्चों, चलो अब एक एक करके सबसे पहले अपन किसकी बात करेंगे भाई? सबसे पहले तो आज यदि हम सबसे पहले अमीनो अम्ल की बात करेंगे, तो हम आज सबसे पहले तो किसकी बात करेंगे? अमीनो एसिड्स। ठीक है, अब अमीनो अम्ल की बात हम करें नहीं, अगर आप प्रश्न में, रामरतन जी, अगर आप प्रश्न, कोई भी नीट में प्रश्न अटेम्प्ट नहीं करते हो ना बेटा, तो उसके नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। जब आप प्रश्न को अटेम्प्ट करते हो और गलत करते हो तभी नेगेटिव मार्किंग होती है। अगर आपने किसी प्रश्न को अटेम्प्ट नहीं किया तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होती बेटा। ठीक है, अरे बहुत बहुत धन्यवाद पंकज जी। चलिए अब अमीनो अम्ल के बारे में क्या क्या बिंदु अपन को मालूम है, आओ बताओ फटाफट। सबसे पहले अमीनो अम्ल प्रोटीन्स की इकाइयाँ हैं, प्रोटीन की आधारीय इकाई है, एकलक है, बिल्कुल सही। तो अमीनो अम्ल क्या है भाई? अमीनो अम्ल जो है प्रोटीन के एकलक या आधारीय इकाई होते हैं। तो हम अंग्रेजी, इसको अंग्रेजी में कहते हैं ये प्रोटीन के एकलक यानी मोनोमर्स या बेसिक यूनिट है। है कि नहीं बच्चों? बिल्कुल सही। तो आपके पास प्रोटीन के एकलक या प्रोटीन की जो आधारीय इकाई है वो क्या है? अमीनो अम्ल। तो प्रोटीन किससे बने होंगे? अमीनो अम्ल से। तो अमीनो अम्ल ही प्रोटीन के एकलक हैं या जिसे कहते हैं आधारीय इकाई। बिल्कुल बच्चों, प्रीवियस वाले में ऐड कर सकते हैं बिल्कुल। अब ध्यान रखेंगे। अब दूसरा पॉइंट भाई, अमीनो अम्ल की बात करें अपन तो अमीनो अम्ल की संरचना देखेंगे। अब अमीनो अम्ल की क्या बात करें बच्चों, अगर हम संरचना की, अमीनो अम्ल की किसकी बात करें? संरचना की। कार्बन डाइऑक्साइड को हम जैव अणु नहीं मानते लोकेश बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड एक गैस है, उसको हम जैव अणु में शामिल नहीं करते, ठीक है बेटा। अब अमीनो अम्ल की संरचना ध्यान देंगे बच्चों, तो अमीनो अम्ल की संरचना में क्या होता है? एक केंद्रीय कार्बन होगा, केंद्रीय कार्बन है जिसे अपन अल्फा कार्बन कहते हैं, ठीक है। तो एक केंद्रीय कार्बन है जिसे हम क्या कहते हैं? अल्फा कार्बन कहते हैं। अब कार्बन की वैलेंसी सबको पता है चार होती है, इसका नाम ही क्या है? अमीनो अम्ल। तो एक तो अमीनो समूह होगा NH2, एक अम्ल होगा COOH, एक हाइड्रोजन होता है और एक आर होता है जिसे हम एल्काइल समूह कहते हैं। एक आर होता है जिसे हम क्या कहते हैं? एल्काइल समूह। अब एक एक करके, ये मैंने किसकी संरचना बनाई है? एक अल्फा अमीनो एसिड की संरचना बनाई है।
ये किसकी संरचना बनाई है बच्चों? हमने एक अल्फा अमीनो अम्ल की। ध्यान से देखना, इसमें केंद्र में एक अल्फा कार्बन है। अब आप बोलोगे सर इसको अल्फा क्यों लिखा है? नाम है बस, जो केंद्रीय कार्बन होता है उसको अल्फा कहते हैं। तो केंद्रीय कार्बन को अल्फा कार्बन कहा। कार्बन के साथ अमीनो, एक अमाइनो समूह जुड़ा है, एक अम्ल, अम्लीय समूह जुड़ा है, एक हाइड्रोजन है और एक आर या एल्काइल समूह है। सबसे पहले तो आप लोगों को मीथेन की संरचना तो सबको मालूम है बच्चों। मीथेन तो क्या होता है? CH4, ये सबको मालूम है। हम सबको मालूम है कि ये मीथेन की संरचना है CH4। अब मीथेन और अमीनो अम्ल को देखो तो मीथेन से H हटा, एल्काइल समूह आया, दूसरा H हटा, एसिडिक समूह आया, ये एक और H हटा, अमीनो समूह आया। तो मीथेन के H जो हैं, मीथेन के हाइड्रोजन को प्रतिस्थापित करके क्या बना सकते हैं? अमीनो अम्ल। और ऐसा ही बना। पृथ्वी पर जब जीवन की उत्पत्ति हुई ना, तो ये अमीनो अम्ल बने कैसे भाई? जब पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति हुई थी तो मीथेन गैस के रूप में थी। फिर वो मीथेन जब गैस के रूप में थी तो धीरे धीरे मीथेन के हाइड्रोजन हटे और मीथेन के हाइड्रोजन हटने से अमीनो अम्ल निर्मित हुआ। तो मीथेन के प्रतिस्थापन से किसका निर्माण होता है? अमीनो अम्ल का। इसलिए हम अमीनो अम्ल को प्रतिस्थापित मीथेन्स कह सकते हैं। कह सकते हैं कि नहीं? तो आपको नेक्स्ट बिंदु क्या ध्यान में रखना है कि अमीनो अम्ल, अमीनो अम्ल प्रतिस्थापित मीथेन्स होते हैं। ठीक है, अंग्रेजी में इसे कहते हैं बच्चों सब्स्टिट्यूटेड मीथेन्स। अंग्रेजी में इसे हम क्या कहेंगे? सब्स्टिट्यूटेड मीथेन्स। तो मीथेन का प्रतिस्थापन हुआ और मीथेन के प्रतिस्थापन से अमीनो अम्ल बनते हैं। अब 20 मान लो या 21 मान लो या 22 मान लो, कोई भी, ये प्राकृतिक अमीनो अम्ल हैं जो प्रोटीन बनाते हैं। अब ये 20 या 21 या 22, ये जितने भी अमीनो अम्ल हैं, प्राकृतिक अमीनो अम्ल, इन सब में केंद्रीय अल्फा कार्बन होगा, सभी में NH2 होगा, सभी में अम्ल COOH होगा और सभी में H होगा। ये सारे समूह तो सब में सेम हैं। अलग क्या होगा? ये आर या एल्काइल समूह।
तो ये जो आर या एल्काइल समूह है, यही तो, यही आर या एल्काइल समूह जो है, यही तो हर अमीनो अम्ल में अलग होगा। तो ये जो 20, 21 या 22 अलग-अलग अमीनो अम्ल है ना, तो ये अलग-अलग अमीनो अम्ल में अलग-अलग क्या होगा? तो अलग-अलग ये आर या एल्काइल समूह ही होगा, क्योंकि सब अमीनो अम्ल में ये केंद्रीय कार्बन मिलेगा, सब में NH2 समूह मिलेगा, सब में COOH मिलेगा, सब में H मिलेगा। तो ये तो सब में सेम है, सारे अमीनो अम्ल में ये सब सेम है, अलग क्या है? आर ग्रुप. तो प्रत्येक अमीनो अम्ल में भिन्न क्या होगा, विषम क्या होगा? Are alkyl group. इसीलिए एल्काइल ग्रुप को हम विविध समूह भी कहते हैं। इसीलिए हम आर या एल्काइल ग्रुप को क्या कहते हैं? विविध समूह, वेरिएबल ग्रुप। क्यों? क्योंकि यह हर अमीनो अम्ल में अलग-अलग होता है। तो नेक्स्ट लक्षण क्या ध्यान में रखना है भाई? नेक्स्ट लक्षण आपको क्या ध्यान में रखना है? वो है सभी अमीनो अम्ल में आर ग्रुप भिन्न होता है और इसीलिए हम आर ग्रुप को विविध या वेरिएबल समूह कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये 20 हो गया या 21 है या 22 है, जितने भी अमीनो अम्ल हैं, हर अमीनो अम्ल में भिन्न किस क्या होगा? ये आर समूह भिन्न होगा। आगे अपन देखेंगे, आगे अपन यही देखेंगे कि ये 20 अमीनो अम्ल में आर ग्रुप कौन-कौन से होते हैं और कैसे अलग-अलग होते हैं। इसे पार्श्व समूह भी कह सकते हो, बिल्कुल कह सकते हो बेटा, इसे हम पार्श्व समूह भी कह सकते हैं बेटा, लेकिन ज्यादा बेहतर है विविध ग्रुप कहना, वेरिएबल ग्रुप कहना। इसे पार्श्व ग्रुप भी कहा जा सकता है, इसे आप पार्श्व समूह भी कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो अमीनो अम्ल में हमने देख लिया प्रोटीन की आधारीय इकाई हो गई भाई। फिर ये अमीनो अम्ल है क्या? प्रतिस्थापित मीथेन्स कहते हैं इनको अपन। और हर अमीनो अम्ल में ये आर ग्रुप जो है वो भिन्न होता है, यानी वो पार्श्व समूह है या विविध समूह है। अब देखो बच्चों, अब नेक्स्ट फीचर देखेंगे अमीनो अम्ल का। सुनो, जब आप केमिस्ट्री पढ़ते हो और केमिस्ट्री आपने इलेवन ट्वेल्थ में अगर थोड़ी बहुत पढ़ी है तो आपको पता होगा एक एसिड होता है और एक बेस होता है। ठीक है, एक एसिड है और एक बेस है। एसिड या अम्ल क्या होता है बच्चों? आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, एसिड या अम्ल प्रोटॉन देने वाला समूह है ना। प्रोटॉन देता है, प्रोटॉन दाता जो होता है वो क्या होता है? अम्ल। और प्रोटॉन जो लेता है, ग्रहण करता है, वो होता है बेस या क्षारीय। ठीक है, पार्श्व समूह का मतलब शिवानी बेटा, पार्श्व समूह मतलब आर ग्रुप को ही कहते हैं बेटा। ये आर ग्रुप को एल्काइल समूह कहो, पार्श्व समूह कहो, विविध समूह कहो, एक ही मतलब है बेटा। 21वां अमीनो अम्ल आगे बताऊंगा भाई, सेलेनोसिस्टीन होता है। सेलेनोसिस्टीन 21वां अमीनो अम्ल होता है, वो आगे बताऊंगा। ठीक है, अब ध्यान देंगे, सुन लो मेरी बात क्या कह रहा हूं मैं। एक एसिड होता है और एक बेस होता है, एक अम्ल और एक क्षारक। जो प्रोटॉन देता है, प्रोटॉन देने वाला समूह एसिड होता है, अम्ल होता है, और प्रोटॉन लेने वाला समूह, प्रोटॉन ग्रहण करने वाला समूह क्षारीय होता है। इतना तो सबको पता है ना। जो अगर मैं प्रोटॉन दे रहा हूं, मैं प्रोटॉन दे रहा हूं तो मैं एसिड, मैं प्रोटॉन ले रहा हूं तो बेस। तो कोई यौगिक एसिड होता है, कोई यौगिक बेस होता है। अगर कोई प्रोटॉन दे रहा है तो वो एसिड, कोई प्रोटॉन ले रहा है तो वो बेस होगा। ठीक है, पता है सबको। अब अमीनो अम्ल विशेष हैं, अमीनो अम्ल विशेष हैं, क्यों? इधर देखो, अमीनो अम्ल में ये जो है COOH, ये एसिडिक समूह है। एसिडिक समूह है मतलब ये H plus दे सकता है। अमीनो अम्ल है वो एसिड दे सकता है, ये वाला समूह, ये COOH acid क्यों कहते हैं? किसी को भी एसिड क्यों कहते हैं? क्योंकि वो H plus दे सकता है। अब अमीनो अम्ल में ये एसिडिक समूह है, अम्लीय समूह है, क्योंकि ये प्रोटॉन दे सकता है। और ये NH2, ये NH2 proton ले सकता है, ये क्षारक भी है। इधर देखो बच्चों एक सेकेंड, अब आप बोलोगे सर ये एसिडिक ग्रुप क्यों है? ये एसिडिक ग्रुप इसलिए है बच्चों क्योंकि ये प्रोटॉन दे सकता है, प्रोटॉन इसने दे दिया इसलिए ये एसिड है, अम्ल है। और ये NH2 ये ले सकता है, ये प्रोटॉन ले सकता है, इसलिए यह है बेस। ठीक है भाई, एक चीज सुन लो भाई, जिनका बेस थोड़ा कमजोर है, फाउंडेशन याद रखना, मैंने कहा था जीरो से बताऊंगा चीजें। एसिड का मतलब होता है जो H plus छोड़ सकता है। ये मैंने H plus छोड़ दिया तो मैं एसिड, और मैंने H plus ले लिया तो मैं बेस, क्षारक। तो ये एसिडिक समूह क्यों है बच्चों? क्योंकि इसने H plus छोड़ दिया, इसने H plus छोड़ दिया तो ये COO माइनस बन गया, इसलिए ये अम्ल है। और ये NH2 क्षारक क्यों है, बेस क्यों है? क्योंकि ये H plus ले लेता है, ये H plus ग्रहण कर लेता है, इसलिए। अब अमीनो अम्ल विशेष क्यों है भाई? अमीनो अम्ल विशेष क्यों है? क्योंकि अमीनो अम्ल में ये दोनों समूह मौजूद हैं। अमीनो अम्ल में ये दोनों समूह मौजूद हैं भाई। प्रोटॉन देने वाला अम्ल भी है और प्रोटॉन लेने वाला क्षारक भी है। मतलब अमीनो अम्ल एसिड और बेस दोनों के रूप में काम कर सकता है भाई, है ना। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों है। हम पढ़ रहे हैं ऑनलाइन, लेकिन मजा आ रहा है ऑफलाइन वाला अगर, तो दोनों है। तो एसिड और बेस दोनों। तो अमीनो अम्ल विशेष क्यों है भाई? क्योंकि अमीनो अम्ल में के एसिडिक समूह और बेसिक समूह दोनों हैं, अम्लीय और क्षारीय समूह दोनों मौजूद हैं। और जब दोनों मौजूद होते हैं तो ऐसे अणु को हम उभयाधर्मी या एम्फोटेरिक पदार्थ कहते हैं। ठीक है, अभी आवेश पे ध्यान मत दो, चार्ज बाद, बाद में बताऊंगा। अभी यह समझो कि अमीनो अम्ल में क्या-क्या है, सुन लो। तो आपके पास क्या बिंदु आ गया भाई? ये जो अमीनो अम्ल है, अमीनो अम्ल में अम्लीय समूह एवं क्षारीय समूह दोनों उपस्थित होते हैं, है कि नहीं? अमीनो अम्ल में एसिडिक समूह और बेसिक क्षारीय समूह दोनों उपस्थित होते हैं। ऐसे अणुओं को क्या कहा जाता है? एम्फोटेरिक, उभयाधर्मी।
ठीक है बच्चों, तो आपको क्या ध्यान में रखना है, हमारे पास अमीनो अम्ल में क्या मौजूद है? अम्लीय समूह एसिडिक भी है और क्षारीय समूह बेस दोनों हैं। तो वो एसिड और बेस दोनों उपस्थित होते हैं, और जब एसिड और बेस दोनों उपस्थित होंगे तो ऐसे अणु को हम क्या कहेंगे? एम्फोटेरिक। ठीक है, अब क्या होता है सुनो, अब क्या होगा अगर आप किसी भी अमीनो अम्ल को जल में घुल दो, ठीक है, अगर आप किसी भी अमीनो अम्ल को, सुनो, अमीनो अम्ल को यदि आप जल में स्थानांतरित करोगे, यदि आप अमीनो अम्ल को क्या करोगे बच्चों, यदि आप अमीनो अम्ल को जल में स्थानांतरित करोगे तो जल में स्थानांतरित करने पर वो एसिड और बेस दोनों के रूप में काम करेगा। क्या करेगा भाई? जल में स्थानांतरित करने पर वो एसिड एवं बेस दोनों के रूप में कार्य करेगा। तो आपने क्या किया बच्चों, जैसे ही अमीनो अम्ल को जल में स्थानांतरित कर दिया, जैसे ही अमीनो अम्ल को आपने जल में स्थानांतरित कर दिया तो वो किसके रूप में काम करेगा? एसिड और बेस, अम्ल और क्षारक दोनों के रूप में काम करेगा। तो संरचना बनाए कैसे बनेगी? अम्ल और क्षारक दोनों के रूप में काम करेगा तो कैसा होगा भाई? इधर देखो कैसा होगा, ये रहा आर, ये रहा एच। अम्ल के रूप में काम करेगा तो प्रोटॉन देगा, अम्ल के रूप में काम करेगा तो प्रोटॉन देगा, तो क्या रह गया? COO minus. और, और क्षारक के रूप में काम करेगा तो, क्षारक के रूप में काम करेगा तो प्रोटॉन लेगा प्लस, है कि नहीं? ये अम्ल के रूप में काम कर रहा है और क्षारक दोनों के रूप में काम कर रहा है। इस अमीनो एसिड को हमने कह दिया ज्विटर आयन। इस अमीनो एसिड को हमने क्या कह दिया? ज्विटर आयन कह दिया भाई। तो मैंने आपसे कहा अमीनो अम्ल को आपने जैसे ही जल में डाल दिया, आपने जैसे ही अमीनो अम्ल को जल में डाल दिया, वो क्या होगा? वो किसके रूप में काम करेगा? वो अम्ल और क्षारक दोनों के रूप में काम करता है। और दोनों के रूप में काम करेगा मतलब उसने अम्ल के रूप में काम किया तो H plus दे दिया, क्षारक के रूप में काम किया H plus ले लिया। ऐसे अमीनो अम्ल को कहते हैं ज्विटर आयन। और इस ज्विटर आयन पर नेट चार्ज, नेट आवेश क्या होगा भाई?
उस पर नेट चार्ज, नेट आवेश क्या होगा? जीरो। नेट चार्ज या नेट आवेश क्या होगा भाई? जीरो। क्योंकि एक प्लस है एक माइनस है, नेट चार्ज क्या हो गया? जीरो। बिल्कुल सही। तो अमीनो अम्ल ज्विटर आयन के रूप में कब काम करेगा बच्चों? जब जैसे आपने अमीनो अम्ल को पानी में डाल दिया, पानी में डाल दिया तो वो किसके रूप में काम करेगा? ज्विटर आयन के रूप में काम करेगा। ठीक है, अब ध्यान देंगे, ज्विटर आयन का मतलब है ऐसा अमीनो अम्ल जो एसिड और बेस दोनों के रूप में काम कर रहा है। ज्विटर आयन का मतलब ऐसा अमीनो अम्ल जो किसके रूप में काम कर रहा है? एसिड और बेस दोनों के रूप में। तो आपको यहां पर ध्यान में रखना है, ज्विटर आयन का मतलब है अमीनो अम्ल जो एसिड एवं बेस दोनों के रूप में कार्यरत, और इसका नेट चार्ज क्या हो जाएगा बच्चों? जीरो हो जाएगा। अब एक और नई चीज, एक और नई चीज है, कोई भी अमीनो अम्ल है ना, एक पीएच पर भी, पीएच तो पता है आपको एक से चौदह होता है, पीएच मान सबको पता है एक से लेकर चौदह तक होता है। पीएच सात जो होता है वो न्यूट्रल उदासीन, सात से कम पीएच होता है तो अम्लीय, और सात से अधिक पीएच होता है तो क्षारीय, सबको पता है ये बात। अब अमीनो अम्ल जो है वो एक निश्चित पीएच मान पर भी ज्विटर आयन के रूप में काम कर सकते हैं। भाई बीस, इक्कीस, बाईस अलग कितने तरह के अमीनो अम्ल हैं, तो हर अमीनो अम्ल एक विशिष्ट पीएच पर ज्विटर आयन के रूप में काम करते हैं, और वो विशिष्ट पीएच का मान, वो विशिष्ट पीएच का मान जिस पर एक अमीनो अम्ल ज्विटर आयन के रूप में काम करें, उस पीएच को हम समविभव बिंदु या उसे हम आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट कहते हैं। तो नेक्स्ट क्या मान आता है बच्चों? पीएच, या ऐसे याद रखेंगे, वह विशिष्ट पीएच जिस पर अमीनो अम्ल ज्विटर आयन के रूप में कार्य करे उसे समविभव बिंदु या आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट कहते हैं। ठीक है, उसको डिनोट करते हैं पीआई से। तो मैंने आपसे क्या बताया बच्चों, एक पीएच मैंने आपको बताया, किसकी बात बताई मैंने आपको, मैंने आपको कहा वो पीएच का मान, वो विशेष पीएच का मान जिस पर अमीनो अम्ल किसके रूप में काम करेगा भाई, जिस पर एक अमीनो अम्ल ज्विटर आयन के रूप में काम करेगा, उस पीएच को अपन क्या कह देंगे, समविभव बिंदु। उस पीएच को हम क्या कह देंगे, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। अब ये हर अमीनो अम्ल के लिए अलग-अलग होता है, ये पीएच का मान सब पर अलग-अलग होगा। जैसे इधर देखो, उदाहरण के तौर पर मैंने कहा एक अमीनो अम्ल है ए वन, मैंने कहा एक अमीनो अम्ल है ए वन, वो पीएच तीन पर, वो पीएच तीन पर ज्विटर आयन के रूप में काम करता है, वो पीएच तीन पर ज्विटर आयन के रूप में काम करता है, तो उसका समविभव बिंदु कितना हुआ, उसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कितना हुआ बताओ तो। अगर एक अमीनो अम्ल है वो पीएच तीन पर ज्विटर आयन के रूप में काम कर रहा है, तो उसका पीआई समविभव बिंदु कितना हुआ? शाबाश, बिल्कुल सही, शाबाश। तो उसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कितना हुआ? तीन, है कि नहीं? तो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट का मतलब है वो पीएच का मान, वो पीएच का मान जिस पर एक अमीनो अम्ल, वो पीएच का मान जिस पर एक अमीनो अम्ल ज्विटर आयन के रूप में काम करेगा, उसे क्या कहेंगे? समविभव बिंदु। बेटा पीआई का मतलब आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट ही तो है, आई मतलब आइसोइलेक्ट्रिक, पी मतलब पॉइंट। क्लियर? तो I guess इतना आपको समझ आ गया होगा। ठीक है भाई, तो ये हमने क्या बात कर ली, ये अपन ने पीएच। अच्छा, अब हर अमीनो अम्ल का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट अलग-अलग होता है बच्चों। मतलब ऐसा नहीं है कि सर इसका मान कोई फिक्स होगा क्या, नहीं। इक्कीस है, बीस या इक्कीस अमीनो अम्ल है ना, सम, सब अमीनो अम्ल का समविभव बिंदु अलग-अलग होता है। ठीक है, अब सुनो नई चीज बता रहा हूं। तो ये तो अपन ने पीआई देख लिया, अब इधर देखेंगे एक नई चीज। अब यहां पर ध्यान देंगे बच्चों, मैं क्या बता रहा हूं।
ये मैंने एक ज्विटर आयन बना दिया। ठीक है बच्चों, ये मैंने क्या दिया है भाई, ये हमने एक क्या बना दिया है, ज्विटर आयन। क्या बनाया बच्चों मैंने यहां पर, ये ज्विटर आयन है। और इस समय पीएच का मान किसके बराबर है, पीआई के। इस समय पीएच का मान किसके बराबर है बच्चों, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के बराबर है ना, क्योंकि अमीनो अम्ल किसके रूप में काम कर रहा है, ज्विटर आयन के रूप में। तो इसका पीएच किसके बराबर है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। अब ध्यान देंगे, अब दो चीजें ध्यान रखनी है। अब मैं पहले तो क्या कर रहा हूं, सबसे पहले मैं पीएच के मान को कम कर रहा हूं बच्चों। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं पीएच का मान कम कर रहा हूं। मैं पीएच का मान आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से कम कर रहा हूं। ठीक है, अब ध्यान से सुनना एक सेकंड में। इस समय पीएच पीआई के बराबर है। अब मैं पीएच का मान कम कर रहा हूं। जब मैं पीएच का मान घटा रहा हूं बच्चों, तो मैं किस वातावरण में जा रहा हूं, अम्लीय वातावरण में। जब मैं पीएच का मान कम कर रहा हूं तो मैं अम्लीय वातावरण में जा रहा हूं, जा रहा हूं ना। अब जब मैं अम्लीय वातावरण में जा रहा हूं तो वहां पर H plus ion ज्यादा होंगे, वहां पर H plus ion ज्यादा होंगे। अब ये H plus ions किससे जुड़ जाएंगे, COO minus से। ये H plus ions किससे जुड़ जाएंगे, इससे जुड़ जाएंगे। तो अब क्या हो जाएगी संरचना भाई, COO H R H NH3 plus. क्या आवेश आ गया बच्चों अमीनो अम्ल पर? इस अमीनो अम्ल पर क्या आवेश आ गया? पॉजिटिव, धनात्मक आवेश आ गया। कैसा आवेश आ गया बच्चों? धनात्मक आवेश। जैसे ही मैंने पीएच का मान, जैसे ही मैंने पीएच का मान कम कर रहा हूं, जैसे ही मैं पीएच का मान कम कर रहा हूं, मैं अम्लीय वातावरण में जा रहा हूं। अम्लीय मतलब वो H plus से H जुड़ गया इससे, और आवेश क्या आ गया? पॉजिटिव। अब दूसरी चीज उल्टा, अब दूसरी चीज क्या कर रहा हूं, अब मैं पीएच का मान बढ़ा रहा हूं।
अब मैं पीएच का मान बढ़ा रहा हूँ। पीएच का मान बढ़ाऊँगा तो मैं क्षारीय वातावरण में जा रहा हूँ। पीएच का मान बढ़ेगा, पीएच का मान बढ़ेगा तो OH की तरफ। अब यहाँ से OH है तो NH3 का H ये वाटर के रूप में निकल जाएगा। ये OH है तो ये NH3 का H, इससे H plus जुड़ेगा तो H2O water निकल जाएगा। तो अब क्या बचेगा? यहाँ पर NH2 ही बच जाएगा। C alpha COO minus R और H। अब इस पर क्या आवेश आ गया भाई? इस पर क्या आवेश आ गया? ऋणात्मक यानी नेगेटिव चार्ज। तो देखो भाई, वापस समझ लो अच्छी तरह से क्या हो रहा है। वापस इस पर अब क्वेश्चन भी कराऊँगा, इस पर क्वेश्चन भी कराऊँगा, ध्यान से सुन लेना वापस। मैंने एक ज्विटर आयन लिया था। मैंने क्या लिया था बच्चों? एक ज्विटर आयन लिया था। ज्विटर आयन का मतलब था पीएच किसके बराबर था? पीआई। पीएच किसके बराबर था? पीआई। फिर मैंने आपको पहली अवस्था बताई जिसमें मैंने पीएच का मान कम किया। जब मैं पीएच का मान कम करूँगा, अम्लीय वातावरण में जाऊँगा तो H plus इससे जुड़ जाएगा, केवल ये पॉजिटिव चार्ज रह गया। तो अमीनो अम्ल पर चार्ज क्या आ गया? धनात्मक आवेश। फिर जैसे ही दूसरे तरफ मैंने जैसे ही पीएच का मान बढ़ाया, मैं क्षारीय वातावरण में गया तो वहाँ पर इसका H निकल गया, NH3 से H निकलकर वाटर बन गया। तो आपके पास क्या आवेश आ गया? ऋणात्मक। मतलब जब, जब पीएच का मान आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से कम होता है, जब पीएच का मान आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से कम होता है तो उस पर चार्ज क्या आ जाएगा? धनात्मक। उस पर चार्ज क्या आ जाएगा? पॉजिटिव। और जब पीएच का मान ज्यादा होगा आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से, जब पीएच का मान ज्यादा हो जाएगा आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट से, तो वो किस पर आवेश क्या आ जाएगा? नेगेटिव। ठीक है, एसिड एंड बेस तो ये रहा ना बेटा, ज्विटर आयन है जो एसिड और बेस दोनों के रूप में काम कर रहा है। क्लियर? अब इस पे क्वेश्चन करेंगे बच्चों। अब इस कॉन्सेप्ट पर क्या करते हैं? क्वेश्चंस। ठीक है, जैसे ही पीएच का मान आपने कम कर दिया, जैसे ही पीएच का मान आपने कम कर दिया तो क्या हो गया? Positive charge. जैसे ही पीएच का मान आपने बढ़ा दिया, उस पर चार्ज क्या आ गया? मेन। ठीक है, अब ध्यान देंगे, अब ध्यान देंगे, बिल्कुल कॉमन आयन इफेक्ट कह सकते हो। अब क्वेश्चन ध्यान देंगे बच्चों, मेरे पास तीन अमीनो अम्ल हैं, A one, A to और ए थ्री। तीन अमीनो अम्ल हैं भाई, ए वन, ए टू और ए थ्री।
तीनों का इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट है फोर, इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट है सिक्स, इसका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट है एट। तीन अलग अलग अमीनो अम्ल है बच्चों, तीनों का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट मैंने आपको दे रखा है और तीनों को हमने किस पे रखा है? तीनों को मैंने पीएच सिक्स पर रखा है। तीनों को मैंने किस पर रखा है? पीएच सिक्स पर। तो आपको यह बताना है ए वन, ए टू और ए थ्री पर आवेश क्या-क्या होगा। ए वन, ए टू और ए थ्री पर आवेश कहां कहां होगा। ठीक है बेटा, वाटर कहां बना पायल जी? बेटा इधर वाटर कहां बना? यहां देखो बेटा, ये OH था, यहां से एक H निकलेगा ना बेटा, तो यहां से एक H निकलेगा और OH इसलिए बन गया बेटा। तो क्वेश्चन देख लो भाई, A1, A2, A3 तीन अमीनो अम्ल हैं। A1 का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट फोर है, B का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट सिक्स है, तीसरे का थर्ड का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट एट है। तीनों को पीएच सिक्स पर रखा है। हम्म, जवाब आने लग गए हैं बच्चों मेरे पास, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा बच्चों, शाबाश शाबाश शाबाश। देखें इधर A1 में क्या हो रहा है बच्चों, A1 का जो पीआई है फोर पीएच सिक्स, A1 का पीआई है फोर, पीएच है सिक्स, यानी पीएच पीआई से ज्यादा है, और पीएच जब पीआई से ज्यादा होता है तो क्या आवेश आ जाएगा? ऋणात्मक, यानी नेगेटिव। सही। A2 की बात करें, A2 का पीआई सिक्स, पीएच सिक्स, तो पीएच पीआई के बराबर आ गया ना भाई, पीएच और पीआई बराबर आ गए, तो इस पर चार्ज क्या आ गया? जीरो। पीएच और पीआई बराबर हो गए ना, क्या हो गया? जीरो। A3 में क्या है? A3 का पीआई है एट, पीएच है सिक्स, मतलब पीएच पीआई से कम है, पीएच पीआई से कम है, पीएच जब कम होता है, पीएच जब पीआई से कम होता है तो क्या चार्ज आता है? पॉजिटिव। बहुत बच्चों ने सही जवाब दिए हैं, ज्यादातर बच्चों ने सही जवाब दिए हैं, बट I guess आप लोगों को समझ आ गया बच्चों सबको। ए वन पर नेगेटिव, ए टू पर जीरो, ए थ्री पर पॉजिटिव। जब पीएच और पीआई बराबर होंगे, ये रहा, जब पीएच और पीआई बराबर होंगे तो नेट चार्ज जीरो हो गया, ज्विटर आयन। जब पीआई, जब पीएच का मान कम होगा, जब पीएच का मान कम होगा पीआई से तो पॉजिटिव चार्ज, और जब पीएच ज्यादा होगा पीआई से तो नेगेटिव चार्ज। हां, ए, ए टू ज्विटर आयन है प्रदीप जी, नहीं, ए टू ज्विटर आयन के रूप में काम कर रहा है बेटा। ज्विटर आयन तो सब पर होंगे, जैसे ए वन है, ए वन का पीआई फोर है, इसको मैं पीएच फोर पे रख दूं तो इसका भी ज्विटर आयन बन जाएगा। ए थ्री का पीआई आठ है, इसको मैं पीएच आठ पे रख दूं तो यह भी ज्विटर आयन बन जाएगा। क्लियर बच्चों? सबका जवाब सही था। हां भाई अनुष्का, बहुत अच्छा बेटा, सबने जवाब, बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया था। क्लियर है सबको ये कॉन्सेप्ट? ये कॉन्सेप्ट कोई नहीं बताता है, ध्यान रख लेना बच्चों। ये एनसी, ये, ये चार्ज कौन सा आता है, ये क्वेश्चंस एम्स में पूछे जाते हैं, ओलंपियाड में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वापस देख लो, बच्चों ने पूछा है सर वापस एक बार बता दो, तो एक बार वापस समझ लो बेटा। इस समय पीएच और पीआई बराबर है भाई, ज्विटर आयन था एक बार वापस था, पीएच का और पीआई का मान बराबर है इस समय। मैंने दो ही केस किए हैं, एक बार मैंने पीएच कम कर दिया, एक बार मैंने पीएच बढ़ा दिया। जब मैंने पीएच कम कर दिया तो H plus ions यहां पर आकर जुड़ गए। जब मैंने पीएच का मान कम कर दिया था ना तो H plus यहां पर जुड़ गए बेटा, ये देखो, तो आवेश ये रहा पॉजिटिव। फिर जब मैंने पीएच बढ़ा दिया ना, पीएच बढ़ा दिया तो OH और ये वाला एक H कम हो जाएगा ना, यहां पर OH था, यहां का एक H plus कम हो जाएगा, ये H plus इसके साथ जुड़ जाएगा, एक H plus यहां पर कम हो गया तो ये NH2 हो जाता है। ठीक है, चलो गलती कोई दिक्कत नहीं है, समझ आ गया कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही। ठीक है बच्चों, यहां तक सबको क्लियर होगा, बहुत अच्छा है। अब एक चीज और बता रहा हूं आज, अब एक चीज और बता रहा हूं अपन, फिर अपन नेक्स्ट में देखेंगे। तो I guess ये समविभव बिंदु के बारे में दो तीन चीजें और याद रखना है। ये जो आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट है, इस चीज में आप रखना है बच्चों। अब एक और चीज याद रखनी है कि ये जो समविभव बिंदु है ना, ये हर अमीनो अम्ल के लिए अलग-अलग होगा, इसका कोई निश्चित मान नहीं है। 21 या 22 अलग-अलग तरह के अमीनो अम्ल होते हैं ना, तो हर अमीनो अम्ल का समविभव बिंदु अलग-अलग होगा। तो आपको ध्यान रखना है प्रत्येक अमीनो अम्ल का समविभव बिंदु, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं है बच्चों, ऐसी चीजें ध्यान में रखनी है। हां, विकास जी ने पूछा सर अगर जो अमीनो अम्ल वाटर में डिसॉल्व नहीं होते तो विकास बेटा उनका पीएच तो अलग-अलग होगा ना, है कि नहीं? उनका पीएच तो अलग-अलग होगा, तो पीएच के आधार पर वो ज्विटर आयन के रूप में काम कर जाएँगे विकास जी, है ना? तो पीएच के आधार पर वो ज्विटर आयन बन जाएँगे, ठीक है। तो प्रत्येक अमीनो अम्ल का समविभव बिंदु अलग-अलग होगा, ध्यान रखना। अच्छा, एक और चीज याद रखना, एक और चीज याद रखना बच्चों, समविभव बिंदु पर, समविभव बिंदु पर पीआई है क्या? अरे पीआई ही तो समविभव बिंदु है। अरे भाई पीआई को लिखते ऐसे हैं भाई, आई मतलब आइसोइलेक्ट्रिक, पी मतलब पॉइंट, ये लिखते हैं इसको, आई कैपिटल लिखते हैं, पी छोटा लिखते हैं बस। समविभव बिंदु को ही तो पीआई कहते हैं, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। और इस पर आपको याद रखना है आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पर, इस बिंदु पर अमीनो अम्ल का नेट चार्ज जीरो हो जाता है, ठीक है। इस बिंदु पर अमीनो अम्ल का नेट चार्ज क्या हो जाएगा भाई? जीरो हो जाएगा। क्लियर भाई? तो ये आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट का बिंदु मैंने आपको बता दिया। अब यहां पर क्या पढ़ेंगे अपन नेक्स्ट चीज, अब नेक्स्ट चीज ध्यान देंगे। अब सुन लो, अमीनो अम्ल आपस में जुड़ेंगे और अमीनो अम्ल जब आपस में जुड़ेंगे तभी तो प्रोटीन बनेगा। और इतना आपको मालूम होगा बच्चों कि अमीनो अम्ल, अमीनो अम्ल आपस में किसके द्वारा जुड़ते हैं?
अमीनो अम्ल आपस में पेप्टाइड बंध के द्वारा जुड़ते हैं। तो अमीनो अम्ल आपस में किस बंध के द्वारा जुड़ेंगे भाई? पेप्टाइड बंध के द्वारा जुड़ते हैं। तो अब कैसे बनेंगे, इधर ध्यान देंगे। अब यहां पर हम किसकी बात करेंगे? पेप्टाइड बॉन्ड का निर्माण। अब यहां पर हम किसकी बात करेंगे भाई? पेप्टाइड बंध जो है वो कैसा होगा? जीरो कैसे होगा भाई? इन्होंने पूछा है सर बेटा जीरो अमीनो एसिड का नेट चार्ज जीरो ही होगा ना। आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पर अमीनो अम्ल ज्विटर आयन के रूप में काम करेगा। अमीनो अम्ल के रूप में अमीन समविभव बिंदु पर अमीनो अम्ल किसके रूप में काम करेगा? Zwitter ion. Zwitter ion का नेट चार्ज क्या होगा? जीरो। ठीक है, अब यहां पर देखेंगे बच्चों अमीनो अम्ल बनाते हैं, आ जाओ। NH2 C alpha COOH, ये पहला अमीनो अम्ल है इसलिए मैंने R1 कह दिया बच्चों इसको, और ये दूसरा अमीनो अम्ल है। तो ठीक है, ये मैंने क्या बना दिए भाई? दो अमीनो अम्ल मैंने बना दिए हैं। ठीक है, इसको यहां पर ले लेते हैं। अब ये दो अमीनो अम्ल है बच्चों, अब क्या होगा ध्यान देंगे, दोनों अमीनो अम्ल को आपस में जोड़ना है। अब दोनों जोड़ना है तो दोनों आपस में जुड़ेंगे तो बंध के द्वारा, दोनों आपस में जुड़ेंगे ना, अमीनो अम्ल आपस में जुड़ेंगे तो एक कोवेलेंट बंध बनेगा, और उस बंध को, बॉन्ड को क्या कहते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड। तो अब यहां पर बंध कैसे बनेगा भाई? यहां से OH निकला और यहां से एक H निकलेगा, तो क्या निकला बच्चों? H2O, जल निकल गया ना, यहां से OH और यहां से H, तो क्या निकाल दिया बच्चों मैंने? एक जल निकाल दिया। जब जल निकलता है, जब जल निकलता है तो उसे क्या कहते हैं? निर्जलीकरण। जब जल निकलता है तो उसे हम क्या कहते हैं? निर्जलीकरण या डिहाइड्रेशन। अब वाटर निकल गया बच्चों, तो अब क्या बचा? अब क्या होगा? NH2 C alpha H R1। यहां पर क्या बच गया? यहां पर क्या बच गया बच्चों? सिर्फ CO।
और यहां पर क्या बचा? NH। यहां पर क्या बचा? NH। यहां पर क्या बचा? CO। यहां पर क्या बचा? NH। बस बाकी सब तो सेम है। R2H COOH बन गया। तो ये क्या बना भाई? ये CONH बंध, ये CO और ये NH, ये जो बंध है CONH बंध, इसी बंध को हम क्या कहते हैं? पेप्टाइड बंध। इसे ही हम क्या कहते हैं? CONH को ही हम क्या कहते हैं? इस CONH बंध को ही पेप्टाइड बंध कहते हैं। और अमीनो अम्ल, एक अमीनो अम्ल दूसरे अमीनो अम्ल से जब जुड़ेगा तो आपस में किस बंध के माध्यम से जुड़ता है? इस पेप्टाइड बंध के माध्यम से। CONH bond को कहते हैं पेप्टाइड बॉन्ड। अब इस पेप्टाइड बंध के कुछ लक्षण आपको ध्यान में रखने हैं। इस पेप्टाइड बंध के कुछ लक्षण आपको ध्यान में रखने हैं। क्या-क्या लक्षण याद रखने हैं? सबसे पहले पेप्टाइड बंध का जो निर्माण हो रहा है वो जल के निष्कासन के द्वारा हो रहा है। दो अमीनो अम्ल आपस में जुड़ रहे हैं। अच्छा, एक चीज, ये दो अमीनो अम्ल आपस में जुड़े हैं बच्चों, दो अमीनो अम्ल आपस में जुड़े हैं तो इसे क्या कहेंगे? डाइपेप्टाइड। दो अमीनो अम्ल आपस में जुड़े हैं तो इसे क्या कहेंगे? डाइपेप्टाइड। तीन अमीनो अम्ल आपस में जुड़ेंगे तो ट्राइपेप्टाइड। चार अमीनो अम्ल आपस में जुड़ेंगे तो टेट्रापेप्टाइड। पांच अमीनो अम्ल जुड़ेंगे पेंटापेप्टाइड। और कई सारे अमीनो अम्ल जुड़ जाएंगे, कई सारे अमीनो अम्ल जुड़ते हैं तो पॉलीपेप्टाइड। कई सारे अमीनो अम्ल जुड़ जाएंगे तो उसे क्या कहेंगे? पॉलीपेप्टाइड। ठीक है, तो ये जो CONH बंध है, सबसे पहले तो ये CONH बंध क्या है? पेप्टाइड बंध है, पहली चीज। कैसे बन रहा है? जल के निष्कासन के द्वारा, यानी निर्जलीकरण के द्वारा बन रहा है, दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट, ये पेप्टाइड बंध जो है इसमें CONH, ये देखो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो ना, ये ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन में है। अगर CONH एक ही दिशा में होते बच्चों तो वो सिस होता, अगर CONH एक ही दिशा में होते तो उसको सिस रूप कहते हैं, लेकिन इसमें CO ऊपर है, NH नीचे है, तो ये कौन सा अवस्था है? ट्रांस अवस्था है। और हमेशा पेप्टाइड बंध किस अवस्था में मिलते हैं? इस ट्रांस अवस्था में मिलते हैं।
तो पेप्टाइड बंध का निर्माण में क्या क्या याद रखोगे भाई? पेप्टाइड बंध दो अमीनो अम्ल को जोड़ते हैं। किस तरह के हैं? एक तरह के कोवेलेंट बंध हैं, निर्जलीकरण के द्वारा बन रहे हैं और हमेशा किस रूप में होंगे भाई? ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन में होंगे। अरे पेप्टाइड बंध अलग है भाई, अमाइड बंध नहीं है, ये पेप्टाइड बंध है, ठीक है, अमीनो अम्ल को जोड़ रहा है। अब लिख लें लक्षण इसमें अपन। अब क्या ध्यान में रखोगे पेप्टाइड बंध के बारे में भाई? क्या क्या बिंदु याद रखोगे पेप्टाइड बंध में? सबसे पहली चीज, पेप्टाइड बंध अमीनो अम्ल तो अमीनो अम्ल को आपस में जोड़ने वाला बंध कौन सा है भाई? अमीनो अम्ल को आपस में जोड़ने वाला बंध कौन सा है? पेप्टाइड बंध है। दूसरा किसका उदाहरण है ये? निर्जलीकरण संश्लेषण का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? निर्जलीकरण संश्लेषण, यानी जिसे हम क्या कहते हैं? डिहाइड्रेशन सिंथेसिस, क्योंकि इसमें जल के अणु निष्कासित हो रहा है इसलिए निर्जलीकरण। तीसरा मैंने आपको बताया ट्रांस व्यवस्था में उपस्थित है। ट्रांस संरचना का मतलब है CONH हमेशा अलग-अलग होंगे। हां, किसी को भी ऊपर लिख सकते हो, किसी को भी नीचे लिख सकते हो। CO अगर नीचे लिखोगे तो NH ऊपर होगा, CO ऊपर लिखोगे तो NH नीचे होगा। बस दोनों हमेशा ट्रांस एक दिशा में नहीं हो सकते। तो ट्रांस संरचना का उदाहरण है। ट्रांस संरचना हमेशा एक ऊपर होगा एक नीचे होगा, इससे ज्यादा स्टेबिलिटी आती है। अब आप सोच रहे हैं सर ऐसा क्यों सर, दोनों एक ही दिशा में क्यों नहीं होते? तो दोनों विपरीत दिशा में होते हैं ताकि ज्यादा स्थायी, ज्यादा स्टेबल हो सके। दीपक बेटा कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है बेटा? केमिस्ट्री में आप केमिकल बॉन्डिंग पढ़ोगे ना, तो क्या आपने आयनिक बंध होता है, कोवेलेंट बंध होता है, जो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बनता है उसे कोवेलेंट बंध कहते हैं भाई, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग से बनता है बेटा वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है। इलेवेंथ में एटॉमिक स्ट्रक्चर में आप नहीं पढ़ते बेटा, केमिकल बॉन्डिंग में नहीं पढ़ते हो बंध के प्रकार।
तो ये किसका उदाहरण हो गया भाई? ट्रांस संरचना का उदाहरण भी है। तो अमीनो अम्ल का आपस में जोड़ने वाला बंध है, निर्जलीकरण संश्लेषण है, और किसका उदाहरण है? ट्रांस संरचना का। अब क्या ट्रांस का ऑपोजिट क्या होता है? सिस रूप। ट्रांस का ऑपोजिट अगर ये एक ही दिशा में हो तो उसे सिस कहते हैं। और एग्जाम्पल ऑफ कोवेलेंट, बिल्कुल सही। अब क्या है भाई? अब पेप्टाइड बंध के बारे में यह तो मैंने बता दिया। अब एक नया सवाल है बच्चों मेरे पास। मेरा सवाल यह है, ध्यान से सुनना। मैंने कहा बच्चों तीन अमीनो अम्ल हैं, तीन अमीनो अम्ल, प्रत्येक का भार 150 डाल्टन्स है। तीन अमीनो अम्ल मिलकर ट्राइपेप्टाइड बनाते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब ध्यान रखना है, तीन अमीनो अम्ल है, तीन अमीनो अम्ल, प्रत्येक का भार 150 डाल्टन्स है। ये मिलकर क्या बनाते हैं भाई? ये मिलकर एक ट्राइपेप्टाइड बनाते हैं। ट्राइपेप्टाइड का भार क्या होगा? मैं आपको जल का आणविक भार बता देता हूं, 18 डाल्टन्स होता है। जल का आणविक भार कितना होता है? 18 डाल्टन। उस आधार पर आपको जवाब देना है। बहुत अच्छा भाई, आप लोगों ने तो जवाब देना भी चालू कर दिया, बहुत अच्छा। तो तीन अमीनो अम्ल है बच्चों, तीन अमीनो अम्ल में प्रत्येक का भार 150 डाल्टन है। ये मिलकर ट्राइपेप्टाइड बनाएंगे। उस ट्राइपेप्टाइड का भार क्या होना चाहिए? काफी बच्चों ने जवाब सही दे रहे हो बेटा, बहुत अच्छा। कुछ कुछ गलतियां कर रहे हैं कुछ बच्चे, बाकी ज्यादातर बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल सही। देखें भाई, तीन अमीनो अम्ल मान लो मैंने कहा ए वन, ए टू और ए थ्री, तीन अमीनो अम्ल हैं, तीनों का भार कितना है भाई? 150, 150 और 150। तीनों का भार कितना है? 150, 150, 150 है, है कि नहीं? अब यहां पर ये दोनों जुड़ेंगे तो एक जल का अणु निकलेगा, और ये दोनों जुड़ेंगे तो दो जल के अणु निकलेंगे। जब दो अमीनो अम्ल जुड़ते हैं तो एक जल का अणु निकलता है, तीन अमीनो अम्ल जुड़ेंगे तो दो जल के अणु निकलेंगे ना। तो दो जल के अणु मतलब 18 यहां पर, 18 यहां पर, तो टोटल कितने होंगे? 150 प्लस 150 प्लस 150, साढ़े चार सौ माइनस कितना करेंगे? 36। तो आंसर क्या आएगा भाई? 414 डाल्टन्स। तो आंसर क्या आएगा? 414 डाल्टन्स। क्लियर भाई आंसर? तीन अमीनो अम्ल थे, प्रत्येक का भार याद रखना एक का नहीं है, प्रत्येक अमीनो अम्ल का भार, तो तीनों का भार 150, 150, 150, तो वैसे तो तीनों मिलकर कितना बनाएंगे? 450, लेकिन, लेकिन दो जल के अणु निष्कासित होंगे, एक जल के अणु का भार 18 होता है, तीन जल के अणु निकालना नहीं है भाई, गलती मत कर देना बच्चों। तीन अमीनो अम्ल जुड़ेंगे तो दो ही तो पेप्टाइड बंध बनेंगे, तो दो ही जल के अणु निकलेंगे, याद रखना। अरे क्लियर है बच्चों, ये बात समझ आ गई सबको? आंसर सबका 414, 414 माइनस कर दिया 36, यहां पर 18 एक और दो जल के अणु माइनस करेंगे भाई, दो जल के अणु माइनस करेंगे तो माइनस छत्तीस, आंसर कितना आ गया? 414। ठीक है बच्चों, तो आई पीआई की डेफिनेशन लिखा चुका हूं भाई मैं, पीआई की डेफिनेशन मैंने बता दी बेटा, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट की डेफिनेशन कहां लिखा है, ये इधर देखो, ये रहा बेटा, एक सेकेंड, ये पीआई की डेफिनेशन लिखा दी बिना बेटा, वह विशेष पीएच जिस पर अमीनो एसिड ज्विटर आयन के रूप में कार्य करता है उसे समविभव बिंदु कहते हैं। ये रही पीआई की डेफिनेशन बेटा, सबकी परिभाषा ये देखो, ये रही परिभाषा पीआई की, पीआई की परिभाषा बता दी ना। 150 में से माइनस नहीं होगा, 150 में से कैसे माइनस करोगे भाई? एक अमीनो अम्ल में से कैसे जल को निकाल दोगे? एक ही अमीन, जल कब निकलेगा? जब पेप्टाइड बंध बनेगा या अमीनो अम्ल से ही जल निकल जाएगा? एक अमीनो अम्ल जब दूसरे अमीनो अम्ल से जुड़ेगा तब जल निकालोगे ना, एक अमीनो अम्ल में से कैसे जल निकाल दोगे? तो तीन अमीनो अम्ल है, एक दो तीन, तीनों आपस में जुड़ेंगे, तीनों आपस में जुड़ेंगे, जब पेप्टाइड बंध बनेगा तभी तो जल निकलेगा। अमीनो अम्ल से पड़े पड़े जल निकाल दोगे, 150 भार है अमीनो अम्ल का, उससे जल निकल जाएगा। जल तब निकलेगा जब वो पेप्टाइड बंध बनाएगा।
अरे ज्विटर आयन काम क्या करते हैं? अमीनो अम्ल है भाई, अमीनो अम्ल अलग अलग पीएच पर अलग अलग रूप में काम करता है। तो जब उसका पीएच और उसका पीआई बराबर हो जाते हैं तब वो ज्विटर आयन के रूप में काम करता है। हां बना सकते हो बेटा, रिकॉर्डेड वीडियो से नोट्स बना सकते हो बिल्कुल, और उसमें कुछ ऐड करना हो तो इसमें से ऐड कर सकते हो। नहीं लिखते भाई पीआई को आईपी क्यों नहीं लिखते? आईपी आयनाइजेशन पोटेंशियल होता है, इसलिए आईपी बहुत सारे अलग अलग नाम होते हैं, इसलिए पीआई कहते हैं उसको। पीएच का फुल फॉर्म होता है Ramratan ji power of hydrogen. Power of hydrogen ion को पीएच कहते हैं, पीएच का फुल फॉर्म। जितने पेप्टाइड बंध होंगे उतने ही वाटर निकलेंगे, बिल्कुल सही। जितने वाटर, जितने पेप्टाइड बंध बनेंगे उतने ही वाटर निकलेंगे भाई। क्वेश्चन में पूछा जाए अमीनो अम्ल कितने होते हैं तो आंसर 20 ही रखना भाई। 21 और 22 तो नए अमीनो अम्ल हैं जिनके नाम मैं बताऊंगा, लेकिन 20 अमीनो अम्ल ही याद रखने हैं प्राकृतिक अमीनो अम्ल। इस संडे से टेस्ट नहीं होगा भाई, टेस्ट आपका 3 संडे के बाद से चालू होगा। अभी तो क्लास चालू हुई है बच्चों टारगेट की, अभी तो हमने इतना टॉपिक ही कवर नहीं करेंगे ना। आपके जो टेस्ट हैं वो 3 संडे बाद से चालू होंगे और फिर हर संडे टेस्ट होंगे। एमटीजी की बेटा, एमटीजी फिंगर टिप्स करके आती है, एमटीजी फिंगर टिप्स आती है बेटा। उत्कर्ष के मॉड्यूल है बेटा, लेकिन उत्कर्ष के मॉड्यूल केवल ऑफलाइन स्टूडेंट्स के लिए है बेटा, ठीक है ना। ऑफलाइन स्टूडेंट्स के लिए मॉड्यूल उपलब्ध है, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लासेस से भी आप नोट्स बना सकते हो, बिल्कुल रिकॉर्डेड क्लासेस से नोट्स बना के रखो और लाइव क्लास में उसमें कुछ ऐड ऑन करते रहो, कुछ चीजें जोड़ते रहो, बेस्ट होगा। ठीक है, बढ़िया लगा, बहुत अच्छी बात है बच्चों। ऑप्शन में 21 हो तो भी हां 20 ही करना बेटा, क्योंकि समरी में 21 लिखा हुआ है। 21 और 22 नए खोजे गए अमीनो अम्ल हैं, 20 ही ध्यान रखने हैं आपको, दो नए बता दूंगा मैं। ठीक है बच्चों, ये वाला सिस्टम है, देखो चार्ज वाला सिस्टम बच्चे पूछ रहे हैं, ये देख लो बेटा, इसमें पीएच और पीआई है। सिंपल सा दो कॉन्सेप्ट याद रखने हैं। पहला कॉन्सेप्ट याद रखना है कि जैसे ही पीएच का मान कम हो जाएगा, जैसे ही पीएच का मान पीआई से कम हो जाएगा उस पर चार्ज पॉजिटिव आएगा, और जैसे ही पीएच का मान ज्यादा हो जाएगा पीआई से, तब उस पर ऋणात्मक चार्ज आ जाएगा। ठीक है, हां पंकज जी क्या क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछ लो बेटा। ठीक है, और अपनी बुक में देखना बच्चों, आपके जितने भी कोर्स जिन्होंने लिया है ना, उसमें biomolecules की पूरी बुक अपलोड हो गई है, उसमें क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे पूरा, जब क्वेश्चंस और उसके वीडियो सॉल्यूशन सब उपलब्ध हैं। जितने अमीनो अम्ल आपस में जुड़ेंगे उससे एक कम पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा, बिल्कुल सही।
हाँ बेटा, नोट्स बिल्कुल सही, अपने जो नोट्स हैं वो सफिशिएंट हैं किसी भी एंट्रेंस को क्रैक करने के लिए। आपके एंट्रेंस के लिए हर तरह के नोट्स बिल्कुल पूरे उपलब्ध सब हैं। आप लोग बच्चों अपने लाइब्रेरी को देखिएगा, अपने लाइब्रेरी में जाना, अपने लाइब्रेरी में आपको सब कुछ उपलब्ध हो जाएगा, इसके प्री सब चीजें हैं। क्या बात है बच्चों, मानव कारिकी के नोट्स पूरे बना लिए, बहुत अच्छा भाई। रिकॉर्डेड वीडियोस का यही तो फायदा है। रिकॉर्डेड वीडियोस का फायदा यह है कि आप लोग जब चाहें चैप्टर पढ़ सकते हो, उसको तैयार कर सकते हो। बहुत अच्छा है यार। ठीक है भाई, तो आज तो अपन ने इतना किया है। आज अपन ने बेसिकली तो जैव अमीनो अम्ल, अब कल अपन क्या करने वाले हैं बच्चों, याद रखना, कल हम लोग अमीनो अम्ल का वर्गीकरण पढ़ेंगे। कल हम लोग अमीनो अम्ल लगभग पूरी कर लेंगे भाई। अमीनो अम्ल जो 20 प्रकार के अमीनो अम्ल हैं और 21वां और 22वां अमीनो अम्ल, वो अमीनो अम्ल भी हम कल पूरा कर लेंगे। तो अमीनो अम्ल वाला टॉपिक जो है वो हम कल पूरा कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है। ट्राइपेप्टाइड कहां का बेटा? ट्राइपेप्टाइड तो क्वेश्चन, ट्राइपेप्टाइड का मतलब है तीन अमीनो अम्ल जुड़े हुए हैं। दो अमीनो अम्ल जुड़ते हैं तो डाइपेप्टाइड, तीन अमीनो अम्ल जुड़ते हैं इसलिए ट्राइपेप्टाइड। ट्राइपेप्टाइड, डाइपेप्टाइड अमीनो अम्ल की संख्या पर है, पेप्टाइड बॉन्ड की संख्या पर नहीं है। अरे बहुत बहुत धन्यवाद भाई, चलो बढ़िया, मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया तरीके से तैयारी हो रही है, क्या बात है बच्चों, बहुत अच्छी बात है भाई। ठीक है, एनसीईआरटी मैंने कहा था चैप्टर जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा, मैंने आपको मंडे को पूरा ओरिएंटेशन भी समझाया था बच्चों, ठीक है, पूरा ओरिएंटेशन बताया था। जब चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा तब एनसीईआरटी पढ़ना, ठीक है, चैप्टर पूरा कंप्लीट करने के बाद एनसीईआरटी पढ़ेंगे और उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो सॉल्व करेंगे, ठीक है। अरे क्या बात है, पूरा वीडियो भाई कमाल है यार, बच्चे मैसेज करते हैं सर हमने तो पूरे वीडियोस, सारे वीडियोस देख लिए हैं, सबके नोट्स बना लिए हैं। बच्चों बहुत अच्छी बात है भाई, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सब हैं भाई, ऐप पे थोड़ा टटोलो तो सही, ऐप को अच्छी तरह अपनी लाइब्रेरी को खोलो तो सही, रिफ्रेश करो, सब मिल जाएगा उसमें, ठीक है। ये चैप्टर रेगुलर चलेगा, हाँ तो चैप्टर तो पूरा कंप्लीट ही होगा ना बेटा ये।
ठीक है, प्रैक्टिस बुक के लिए मैंने बताया था बेटा, एमटीजी की फिंगर टिप्स करके बुक आती है, एमटीजी की फिंगर टिप्स। मंडे को मैंने आपको पूरा बताया है हर चीज। हिंदी के क्वेश्चन बैंक करने के लिए अगर एक बुक चाहिए तो वो है एमटीजी की फिंगर टिप्स, वो वाली बुक। ठीक है, नोट्स कैसे बनाए? अरे नोट्स ये ले रहा हूं ना बच्चों मैं आपको, जो पीडीएफ है मेरी उससे नोट्स बनाने हैं, जो मैं हाथ से आपको लिख के दे रहा हूं और जो पीडीएफ आपको बन, बनी हुई मिल रही है इसकी, इस पैनल की, यही नोट्स हैं, इसी, इसी को देखकर नोट्स बनाने हैं। कल की क्लास ऐप में नहीं होगी क्योंकि कल क्लास थी ही नहीं। ठीक है, चलो बच्चों फिर I guess आज के लिए इतना ही है। बाकी बेटा शुरुआत कैसे करनी है? शुरुआत तो एमटीजी, हाँ एमटीजी ट्वेंटी इयर्स वाली भी ले सकते हो, finger tips, MTG finger tips की बात है। ठीक है, नीट में गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कितने मार्क्स बेटा, वो नीट एग्जाम के बाद डिसाइड होता है। नीट का पेपर होता है, पेपर के बाद उसका कट ऑफ निकलती है, कट ऑफ के आधार पर पता लगता है कि कॉलेज कितने नंबरों पर मिलेगा। हर साल अलग अलग कट ऑफ जाती है ना, तो हर साल अलग अलग नंबर आते हैं। जब तक, अ, कहते हैं कि क्या कहते हैं, जब तक एग्जाम ही नहीं होगा तब तक कट ऑफ ही नहीं पता चलेगी। हाँ एमटीजी फिंगर टिप्स वही वाली क्वेश्चन। ठीक है बच्चों, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, कल मुलाकात होगी। Thank you.